एक Rajya Sabha seat के लिए Congress में उठापटक Kamal Nath ने Sonia से मिल जताई ये इच्छा। नमस्कार, आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। Madhya Pradesh से Rajya Sabha की पांच सीटें खाली हो रही हैं। अंकगणित के हिसाब से इसमें से चार भाजपा की और एक seat Congress की हो जाएगी। Congress में एक seat के लिए एक अनार सौ बीमार जैसी स्थिति है। पूर्व सीएम Kamal Nath से लेकर पीसीसी चीफ जीतू पटवारी और पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव तक कई दिग्गजों के नाम इस seat के लिए चल रहे हैं। मध्य प्रदेश Congress के पूर्व अध्यक्ष और वरिष्ठ नेता Kamal Nath ने शुक्रवार को दिल्ली में Congress की पूर्व अध्यक्ष Sonia गांधी से मुलाकात की। Kamal Nath ने Sonia गांधी से खुद के लिए Rajya Sabha के टिकट की मांग की है। दरअसल Madhya Pradesh से Rajya Sabha की पांच सीटें खाली हो रही हैं। अंकगणित के हिसाब से इनमें से चार भाजपा और एक seat Congress की हो जाएगी। Congress में एक seat के लिए एक अनार सौ बीमार जैसी स्थिति है। पूर्व सीएम Kamal Nath से लेकर पीसीसी चीफ जीतू पटवारी और पूर्व केंद्रीय मंत्री अरुण यादव तक कई दिग्गजों के नाम इस seat के लिए चल रहे हैं। हालांकि Congress के पिछड़ा वर्ग कार्ड के चलते इन नामों में अरुण यादव का दावा सबसे मजबूत माना जा रहा है। इसी बीच तेरह फरवरी को Kamal Nath ने Congress विधायकों को डिनर पर बुलाया है। अपने बेटे नकुलनाथ को छिंदवाड़ा से लड़वाने का ऐलान कर चुके हैं। Kamal Nath खुद के लिए Rajya Sabha चाहते हैं। Kamal Nath के करीबी सूत्रों के मुताबिक Congress आलाकमान अगर किसी पिछड़ा ओबीसी या फिर एससी एसटी को Rajya Sabha देने की वकालत करता है तो Kamal Nath आखिरी मौके पर अपने करीबी पूर्व सांसद सज्जन का दाव लगा सकते हैं, जो कि एससी समाज से हैं। इसके पहले Kamal Nath ने कहा था कि उनके बेटे नकुल एआईसीसी द्वारा seat के लिए नामांकित किए जाने के बाद आगामी चुनाव में Madhya Pradesh के छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे। Kamal Nath का बयान नकुल के बयान के एक दिन बाद आया था, जो कि वर्तमान में छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिन्होंने घोषणा की थी कि वह आगामी चुनावों में इस seat से फिर से चुनाव लड़ेंगे। हालांकि बाद में Kamal Nath ने इस विषय पर सफाई भी दी थी। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।